बाली ही पुरा सुप चुगा है, ख्रेस लग जाता है, अरहों देखिए, इधार रास्ता है, कुछ-कुछ दाना में चावल है, सुबा का समय है, पाउने साथ बजने वाला है, और देखिए, गाउं घर में की सतरा काम हो रहा है, काम करने से ठंधा मी नहीं लगता है, सहर के लोग इस टाइम पे जैकेट, स्वेटार, तरह तरह गर्मी कपड़े पहने हुए हैं, लेगिन गाउं के लोग देखिए, किस तरह काम कर रहे हैं, काम करने के बाद देखिए, ठंधा अपनी आप दूर हो जाता है, भाई इसी तरह काम हो रहा है, सुबह में, आजकर लगतार अपने अपने खलियान को साप कर रहे हैं, त्यारी कर रहे हैं, दो तिन दिन से लगतार सुबह में यही काम देखने को मिल रहे हैं, खलियान को त्यार कर रहे हैं, फसल रखने के लिए, फसल मिशने के लिए, कहीं घाश छिल रहे हैं, कहीं मिटी भर हैं, कहीं लिपाई कर रहे हैं, फसल काटने से पहल EH काम जरूरी है, खलियान का खलियान तियार रहेगा तब फसल लाएंगे खलियान में और मिशेंगे, कि यि कुछ है समान जान City दो तीन दिन से आज कल सुबा में इसी तरह उता वरण था मैं असमान में बादल रहता है थोड़ा बहुत कुरह साहीं रहता है कुछ लोग के स्कूल जा रहा है कुछ लोग को पहुंचाने जा रहा है ने विडियो बना रहा हूँ आप लोगो दिखा रहा हो देखिए इधार रन्च का पेड़ है करन्च का ही ज्ञाधा करने के बाद बहुत अच्छा लगता है ख्रेस लग जाता है तो पेड़ criticism पेन्च में भी फंसल था एक महिना पहले हरा भारत था लेकिन 15-20 दिन पहले कट चुका है धान का फ़सल था जो की डाण में होने वाला फ़सल था बाइक चलाते हैं फिर भी हेलमेट नहीं पहांते हैं और देखे छोटा सा बचा स्विकल चला रहा है फिर भी हेलमेट पहांते हैं नावा फूट चुका है जितना दाना में फूटा है लावा सब खराब हो चुका है और इस तरह कलर आ जाता है दिखिए और दूसरे खेत में दूसरे बिमारी भी है वहाँ पर बाली ही सुख चुका है अर किसमें बिमारी लगता है धान का खेथ है धान का बाली में किस तरह बिमारी है बाली आने के बाद बिमारी हुआ है पहले नहीं थी ये अलग बिमारी है बाली ही पुरा सुख चुगा है सब सुख चुगा है और ये अलग बिमारी है इसमें कुछ-कुछ दाना में चावल ह और ज्यादातर से इसका दाना सुख चुका है एक कदु का दाना में चावल तियार हुआ है इस तरह बिमारी होता है धान का खेत और बाली में भी इसमें देखिए कुछ-कुछ दाना में चावल तियार है देखिए चावल बन चुका है लेकिन ज्यादातर दाना खराप हो इस तरव बेमारी होता है धान में भी हर किसी फंसल में बेमारी होता है तरह तरह के बेमारी और यह बेमारी पूरा नुक्सान कर देता है धान का खेत इधर भी इधर भी सब तरव बीच में छोटा सा कुँगा है इस कुगा में बरतंद होते हैं नहाते हैं यही काम करते हैं इ